आज हम डिस्कस करने वाले हैं मीज पूरा पैटरंस का रिवीजन करेंगे वो भी एक लाइब क्लास में मल्टिपल इस्टुएंट्स के साथ जिसमें एक कोशन इस टैप का हो जाएगा तो आप स्कॉर शेप के प्रोग्राम कर सकते हो एक कोशन हम इस टैप का करेंगे तो ट्र इस टैप की पैटर्स का रिवीजन करने वाले हैं जैसे इसमें ब्लू जे वाला भी आ जाएगा इस टैप का पैटर्न और एस्ट्रिक वाला भी आ जाएगा और एड़ एंड लास्ट में स्पेस वाला पैटर्न भी आएगा जिसमें जो वैलीज होती हैं वो इस टैप से हम स यहां पर इस्ट्रिक है तो इच अब्री पैटर्न इस लिटल बिट डिफरेंट बागी की जो पैटर्ण्स होंगे वह इनी पैटर्न में से डियर आप जाएंगे लाइक मैं बताना चाहूंगा आपको अपने नोट्स मैंसे मैं क्या बताने की कोसिस कर रहा हूं मैं वह बताता थोड़ा सा मतलब मेरा इस टैप से कराने का मकसद यह है एक प्रोग्राम नहीं होना चाहिए एक साथ मल्टिपल प्रोग्रम्स सॉल्व हो जा रहा हूं मेरा यह जाने का जो तरीका है वो थोड़ा से डिफरेंट है जो अभी मैं समझा रहा हूं पैटर्न के बारे में आप मैं देखोगे कि एक साथ मल्टिपल प्रोग्रम्स सॉल्व हो गए मैं वो करना चाहता हूं अभी कि एक साथ आपके मल्टिपल प्रोग्रम्स सॉल्व हो जाना चाहिए मैं चाहता हूं उसकी जगह पर 10 प्रोग्राम हो जाए 20 हो जाए अब करेंगे नहीं बट इस तिल आपको ऐसा फील होगा कि आप आराम से कर सकते हो मैं वह फीलिम देना चाहता हूं कि अब तो पैटर्ण इजी है तो यह स्कॉर्ड टाइप का जो पैटर्ण था इस टाइप का एक जैसे हैं सभी पैटर्ण अब यह कंटिनियस हो गया टाइंगल तो नहीं स्कॉर्ड बोल सकते हैं और इसमें कंटिनियस अवी सीडी आ रहे है in the square pattern और यहां पर कोगें यहां पर टाइंगल होगे तो यह सब अब एक जैसे ही हैं जो मैंने बात किया थाता यहां पर यह सब कैटीगरी कौन सी हो गईं यह यहवाली और यह वाली कैटिगरी हो गाई इसमें इंक्लूडेड है और अगर आप देखोगे तो यहां से आपका स्टार्ट हो गया यहां आपको इस्पेस करने पड़ेगा यहां आपको इस्पेस करने पड़ेगा तभी आएगा अधरवाइस नहीं आएगा ओके तो यह स्पेसेज आपको मैंटेन करने पड़ेंगे 28 पैटर्ण के बाद इन ऑल पैटर्ण्स आपको स्पेसेज मेंटेंट करने पड़ेंगे ओके तो और फिर यह आपका यह निकल कर आता है जो आप इसकी बात कर रहे हो तो यह मैं करा तो दूंगा लेकिन एक्जाम पर पर से आना पॉसिबल सायद नहीं होगा एक्जाम में नहीं आएगा फिर आ जाता यह इस्ट्रिंग वाला पैटन तो करो है अगर आपको समझ में आ रहा होगा कि मेरा लॉजिक क्या है एक सेंपल यो एक इस टाइब का पैटन की एक क्ॉस्ट्य गाप यह तो चैनक के मल्टिपल पैटन आपको निकल कर आएगे इसके 20 आएक हैं इसके 20 आएगी इसके 20 आइगे इसके 20 आएंगे, इसके 20 आएंगे, क्या मेरा लॉजिक समझता है, मैं क्या बताने ही गोसेश कर रहा हूँ, अब बात आती है, इतना याद क्या से रखेंगे, क्या बात आती है, तो मैं एक सांधर लॉजिक बता हूँ, कि किस टैप से आप याद रखोगे, आपको किंग के बारे में पता है, तो मुझे नहीं बता है, बाई, किंग नहीं जाओ, तो किंग क्या होता है, किंग मतलब राजा, अच्छा बैता हूँ, मुझे लगए यह कुछ अक्रोने में, न तो और किंग के नीचे क्या होता है, बहुत सारे, सोल्जर्स, अगर आपको इन सोल्जर्स को दोस्ती करने, इन सभी सोल्जर्स है, दो तरीके हैं, इन सभी सोल्जर्स से दोस्ती करने का, क्या-क्या है, या तो इंडिविजुली इन सोल्जर्स से मिलो, और दोस्ती कर लो, सब्सक्राइब करने पड़ेगे और आपके अंडर में आप जाएगे एक तो यह तरीका है ऐसे ही यहाँ पर हंड़ेट पैटरंस हैं हंड़ेट पैटरंस को आप सॉल्व करो प्रैक्टेस करो एंड वह जाएगा मनलब बहुत टाइम जाएगा वर्स सेकिंड वे जिससे कि हम तुरंट इन से दोस्ती कर सकते हैं कोई बता सकता है एक तरीका तो मैंने बता दिया पर उनको अपने पास बुला क्या आप सोल्जस की वज़ाएं सोल्जस का अपके बास बुला आप बहुत नहीं वो नहीं यह नहीं चलेगा सब एक दूसरे को नहीं जांते हैं यह सोल्जस डिरेक्ली राजा से दोस्ती कर लो एक्जैक्टली राजा से दोस्ती करो आपने मुवी देखी होगी ना राजा गया तो सोल्जस भी भग जाते हैं यस और नो आपने राजा को मार दिया तो सोल्जस क्या करेंगे सोल्जस भी सरेंडर कर देते हैं यह तो हर मुवी का एक सेंटर पॉइंट रहता है रहता है यह नहीं तो normally हमें क्या करनी है राजा से दोस्ती करनी है और अगर King को हमने कर लिया तो एसी ही आपको सभी पैटन्स को प्रेक्टिस नहीं करना है एंक किंग पैटन देखना है अगर आपने उस किंग पैटरन को सॉल्ट कर लिया अच्छे से समझ लिया तो सभी पैटन आपकर सकते हो अब तो मेरे अकॉर्डिंग यहां पर आपका जो किंग है वह यह वाला पैटन आप बोलोगे यह को कर लिए दो मिनिट के अंदर पैटन साल्व हो जाता है अच्छा मुझे बताओ यह वाला पैटन अभी अगर मैं देता हूं इस पैटन कि आप सब्सक्राइब कर सकते हो यह है कि इसमें वह फाइव तक लूप लगा कि फिर उसके बाद जी प्रिंट करना है रहे इसमें जी प्रेंट होगा डैट सा करेक्ट पॉइंट मिस इन लूप बैली बोलोगे ज्यादा बैटर विकॉस जे कौन सा लूप है यह किसी को पता नहीं अब कुछ लोगों को पता होगा कुछ इस्वेंट को नहीं पता होगा तो है इन लूप लगाएंगे लगाएं लगाएं आपका काम हो जाएगा और जे प्रिंट हो जाएगा डैक से बट उसके भी कुछ रूल्स राइगुलेशन से हम डिसक्स करेंगें बस यह पैटर्न कि iste नहीं आता वह बदाना है आपको यह पैटर मतबर अब तो सबकरी आता है विचार आज आता है तो बागी के यह पैटरेंट क्यों नहीं आते वह हमंने समझता है क्योंकि इस पैटरनस से सभी ही पैटर आपके आजाएंगे तो इस pattern को ही अच्छे से समझना है अब कैसे आएंगे इस pattern से वो किसी को पता नहीं है I think so क्या यह possible है कोई समझ पा रहा है मेरी बात को कि इस pattern से बागी के सभी patterns आ जाएंगे सब्सक्राइब करना है और यह जो फिफ्ट वाला पाटन है इसमें से वास्ट को प्रिंट करना है पर वह लूप से लगेगा इस पैटन का क्या रहा जाएगा यह जो कोशन नमर्टू को मैंने किंग पैटन बना दिया है पहले तो आपको यह बताना है कोशन नमर्टू किसका किलियर नहीं है पहले कोशन नमर्टू को समझते हैं और आपको लाइब दिखाने के लिए मैं ब्लू जे का सहरा लूगा जिससे कि आपको बलीव हो जाए कि हाँ जो आप कर रहे हो वो सही कर रहे हो इसलिए ब्लू जे को साथ में लेके चलेंगे तो एक्जीउट कर लिया तो ऐसा लगता है कि हाँ जो हमारा प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो किया प्रशांत आपका क्लियर है क्या पैटन टू यह सर्थ आप सोचो गे यह तो आता ही है और यही सबका यह है और लेकिन मैं किस चीज की तरफ इसारा कर रहा हूं वह आप साथ नहीं समझता है वाभी तक आइफिंग सो देखते हैं कोई बात नहीं अब मैं करके दिखाता हूं इस चीज को लाइव तो आपको समझ में आएगा इसका नाम भी किंग पैटर्न रख देते हैं तो इससे पैटर्न नंबर टू का अंसर आ जाएगा यास और नो आपको बस इतना पहले तुम्हें एक्जिट करके भी बता देता हूं तो एकदम पर्फेक्ट आ रहा है अब पॉइंट यह आता है कि आपको मेरे बस questions का अंसर देना है मैंने इनके रही कुछ rules बनाई थे rules में क्या आता है कि जो यह पर्फ लगाते हैं क्योंकि राजा से जो दोस्ति करनी आपको लगता है कि आपको अच्छे से आता है बट कुछ लोगों को क्या है रट जाता है यह ऐसा ऐसा कर जैसी पैटर कि यह रटा हुआ है किसे understanding है properly क्योंकि रटे हुए से problem solve नहीं होगा आपका अंसर आ जाएगा बट आप other codes नहीं कर पाओगे लेकिन अगर आपने एक बास समझ लिया तो आप other codes कर सकते रहों अब यहां पर जो outer loop run करते हैं वो किसके लिए होता है रोस के लिए या columns के लिए अ का रिए Smoke YouTube रहुब ढय्तु अब और रोस और और इने लू होता है वह collants फों। और ऑम जे का प्रिंट करते हैं इनलोक कॉलंंस के वाली टाग नहीं है सही है उन्हों सर नहीं है से मुझे नहीं समझा मलब जे और आई का प्रिंट करते हैं कि वी प्रिंट जे हम आई सब हम आई जेने सब प्रिंट करते हैं लोग वैरियाबल वेन वी एव इन रो मुझे बताओ रो में डिफ्रेंट वैलिउस अप देखने को मिल रहा है या नहीं वन टू ट्री फॉर बन टू ट्री फॉर डिफ्रेंट वैलिउस हैं रो के अंदर है नो और एक पैटन ऐसा भी होता है है यह बिए डिफ्रेंट यह बीजी अड़ियु अदर कर तो में इसकी बात कर रहा हुए उनधर सभा का मीनिंग हैं मैं तो एहीं पर मैं चाहता हूं रूल्स रागुली स्टोडर हो जाए अक आउटर लूब वेरिबल इनर लूब वेरिबल ब्रैकेट में मैं लिख देता हूँ जे और यहां पर आउटर लूब वेरिबल क्योंकि कुछ लोग A, B, C, D मलए A और B लेते हैं कुछ लोग X और Y लेते हैं that's why मैं fix J नहीं कर रहा हूँ but according to this question I or J है हमारे पास when we have same values in row and column यह already मेरे notes में यह rules है तो same and different का meaning clear हो गया especially जो 2-3 students है like कर रहे हैं क्योंकि यह आपके लिए first time मैं explain कर रहा हूँ and और कौन है इसमें प्रिशान यह inner and outer loop का meaning समझ में आया जो मैंने रही रूल बताया यह मैं दुबारा बताऊं क्या दुबारा बताना है अगर आप notice करोगी यहां पर same है तो मैंने क्या print किया है X print किया means outer loop variable print किया है here we have different values in row तो मैंने print किया Y मतलब inner loop variable यहां पर भी different है तो मैंने Y print किया है देखो Y है ओके केवल तिरी अंसर दिये बागी के तो अंसर दिये नहीं केवल कोशन ही कोशन है इस रूल में किसी को कोई problem because यह रूल यह रूल और यह रूल आपके माइंड में रहना चाहिए without any revision आपको कुछ revision की ज़रुवत नहीं है बस इसे रटना है ऐसा नहीं कि आपको revise करना है मैं तो बोल रहा हूं जैसे formula को हम रटते हैं वैसे रट लोग फिलाल के लिए कि यह क्लियर हो गया कि मुझे बताइए इस लाइन को अगर हम कर देंगे तो क्या होगा सब कुछ एक लाइन में आ जाएगा सब कुछ क्या होगा एक लाइन में आ जाएगा तो इस लाइन का purpose भी discuss कर लेते हैं जैसे i में 1 है यहाँ पर यह one time चलेगा और यह one time रन होगा only और उसके बाद ln मिलेगा तो हमारा जो cursor है वो new line पर पहुंच जाएगा और i में हो जाएगा 2 जब i में 2 होगा तो अब यह two time चलेगा one के लिए and two के लिए one and two three आने पर condition false हो जाएगी फिर new line मिल जाएगा तो यहाँ आ जाएगा one two three अब आप सोच रहे होगे कि यह तो आपको आता ही है मैं बार बार क्यों बता रहा हूं इसे तो मुझे नहीं पता कि किसे कितना ज्यादा आता है बट मैं चाहता हूं कि deeply यह completely clear हो जाना चाहिए each and every logic फिर one two three four अगर हमने यह line को miss कर दिया तो जो हमारे cursor next line पे जा रहा वो नहीं जाएगा फिर answer आएगा one one two one two three one two three four one two three four five यह answer आएगा इसलिए यह line का अलग importance है तो यह line को समझना है और यह line का अलग है हमारा अगर हमने यहाँ पर आई कर दिया तो answer आएगा one two two three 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 four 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 five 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 यह answer आएगा try कर लेते हैं एक बार यह भी हम easy level पर चल रहा है इसी को फिर हम tough level बना देंगे तो अगर आप notice करोगे कि यहाँ पर क्या हो रहा है सेम पैटन आ रहा है जो अभी हम discuss कर रहेते हैं अब point यह है कि मैं क्यों बोल रहा हूं कि यह यह जो पैटन है यह कि पैटन की तरह होगा क्योंकि अगर मुझे इस पैटन से इस पैटन में जाना है तो मुझे क्या करना है आई की जगह पर five करना है only तो मैं बस थोड़ा सा चेंज करूंगा और मुझे वो पैटन मिल जाएगा जो मुझे चाहिए है ना मैजिक अब मैंने क्या चेंज किया यहां पर यह जो ट्राइंगल बन रहा था आई की वजह से इधर भी मैंने five time चलाया इधर भी five time चलाया यह पूरा five time चलेगा आपको five values देगा one two three four five उसके बाद new line मिलेगा and then next line पर जाएगा इस line के लिए आई का जो value था it will be one फिर next line आया I will be two for the next line one two three four five फिर I will be three one two three four five print के वाल इतना होगा I का value print नहीं होगा okay one two three four five one two three four five अब हमने आई प्रिंट स्थरी यहां आ प्रिंट है ना तो one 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 two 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 three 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 four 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 five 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 अगर आपने जे कर दिया तो आपको यह मिलेगा आई कर दिया तो यह मिलेगा तो हमने आई किया था इसलिए यह मिल रहा था तो अभी तो छोटा सा magic दिखाया है थोड़े से बड़े magic पर आते हैं अब मुझे क्या करना है यहाँ पर मैंने क्या मैंने कुछ वीडियो में बोला भी है कि इसको टेंशन नहीं लेना है आपको बस जो ABCD वाला पैटन है उसे 1 to 3 में कनवर्ट कर देना है आपको बस लेट करना है A is 1 B is 2 तो यह पैटन जो है आपका क्या बन गया यही पैटन बन जाएगा 1, 1, 2, 1, 2, 3 अगर आपने इसे एजिम कर लिया 1, 2, 3 में तो नॉर्माली आपके पास पैटन आपका यह है A, A, B, A, B, C A, B, C और इस पैटन को देखकर डर लग रहा है तो पहले तो इसे सिंप्लिफाई कर लो A is 1 1, 2, B is 2 1, 2, 3 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4, 5 राइट अब क्या होगा Each and every student वो लेगा यह तुमें कर सकता हूँ A, B, C, D में प्रावलम है तो भाई यह कर लो ना पहले मैं तो यह बोल रहा कि 1, 2, 3 वाला करो 1, 2, 3 वाला करने के बाद क्या चैंज करना होगा बस वो साहथ कुछ बच्चों को पता भी होगा Sir, care of 1 प्लस 64 Sir, care of J प्लस 64 हां, क्या चैंज करना होगा बता हो जड़ा care of J प्लस 64 हमें इस प्लस प्लस 64 में आए के बच्चाए इन्टु ब्राकेट प्लस प्लस आए हमें ABCD में चाहिए तो character conversion code लगेगा explicit conversion और हमें AB जे प्रिंट होगा J प्लस 64 करना है यह 64 वाला लॉजिक याद रखना है अब बात आ जाती है सर 64 कैसे याद रहेगा कैसे हम प्लस करें तो मैंने आपको बोला है just learn the SC code वो आपको अलगलग जगह पर आपको काम आएगा it's not for pattern only आपको यह SC code तो याद होना ही चाहिए आप बताओ फिर मैं लिखता हूँ देखते हैं किसे याद है इस इस इसे ऐसे आपको ए सी दरे 97 वान चाहिए 0 to 9, 48 तो ए सेवन 48 तो 57 यह SC code तो हमेशा याद रखो अगर यह इसकी कोड याद है तो आपको करना क्या है यहां पर इतना कोड तो आई गया है आपको पता है कि 123 यह तो आई गया है 123 वाला अब 123 की जग़ा पर 65 चाहिए और 65 को हम यह में कनवर्ट कर सकते हैं तो जे में हैं 1 प्लस 64 यह कितना हो गया 65 हो गया फिर जे में आएगा 2 प्लस 64 इट विल बी 66 जे में आएगा 3 64 67 तो यह में कनवर्ट हो जाएगा दी में कनवर्ट हो जाएगा तो जे आपको वह वैलिस प्रोवाइट कर देगा जैसे जहां पर भी 1 है वहां 65 आ जाएगा यहां वन है 65 आ जाएगा 65 आ जाएगा 65 65 और 65 का मतलब है और टू की जगह पर आ जाएगा 66 66 66 66 67 67 67 68 68 69 और यह 65 66 इसको कनवर्ट कर दिया हमने कैरेक्टर में तो यह आटमेटिक कनवर्ट हो जाएगा एबी-सीडी में चलो देखते हैं इसका मैजिक यह काम कर रहा है या नहीं क्या लगता है क्राम करेगा क्यों क्राम नहीं करेगा बट एक टाइंगर शेप नहीं हुआ क्योंक किस इसको यह सब्सक्राइब कर रहे हैं तो नहीं पता होगा यह वाला कॉंसेप्ट प्रशान आपको दो पर पहले से यह बताया था मैंने प्रिविश क्लासेश में उक्तो चलो आप तवरी क्लीयर नहीं से कोई ऐसा है इसे यह नहीं था पहले से सब्सक्राइब करें तो अभी क्लियर हो गया कैसा लगा यह मतलब अगर आपने इस टाइप के एबी सीडी वाले जितने भी वन टू-3 में कंवर्ट कर लिए विकाज वन टू-3 वाला जो पैटर्न है वह इजी लगता है कंपेर्टिवली एबी सीडी वाला क्योंकि एबी सीड याद रखना है तो अलग हट जाओगे और आपको बन टू-3 वाला प्रक्टिस इस ली है क्योंकि नाइंत में भी किया जब भी पैटर्न स्टार्ट करते वन टू-3 वाला याता है तो बन टू-3 वाला जो पैटर्न है वह जल्दी से याद हो जाता है लेकिन मैंने क्या किया जितने भी आपके वन टू-3 वाले पैटर्न है सम में आप यह कर दो 64 प्लस कर दो पहले उसे वन टू-3 में कनवर्ट करो और वन टू-3 वाला कोड कीजिए और यह वस लाइन लिखना है केवल इतना अगर्णा है ओके आप चाहो तो टेस्ट कर सकते हो आप एबी सीडी में क करूंगा और वन टू-3 वाला कोड करेंगे और उसे इस टाप से कनवर्ट कर देंगे तो चलो एक गैम खेलते हैं एबी सीडी वाले में और उसके बाद आ रहेंगे हम ब्लू-जे वाले कोड पर रिया आपको समझ में आया तो क्या यह लॉजिक इजी था या थोड़ा स्ट मैं आप सब्सक्राइब तो अभी इजी लग रहे हैं आप चलते हैं नेक्स पैटर्न आप कोई भी रेंडम ली एबी सीडी वाला पैटर्न चूज करूं मुझे बताओ मैं यहां पर उसे सॉल्व करूंगा तो इस पर हम आएंगे अभी वह एबीजिक वाला हो जाएगा इस सब्सक्राइब आएंगे अभी वह जल्दी हो जाएगा इबी सीडी में कोई एबी सीडी जैसा पैटर्न मुझे बताओ जल्दी से शराई जेकिया लेमन अब दीरे दीरे बोलो आई आई जे के इतना है यह सर्थ यह मैंने रांडम ली बोला है मैंने कहीं से देखा नहीं है हाँ चलेगा बट ऐसा भी कोई है इसका कोई प्रॉब्म नहीं है आगे तर मैं बोलो आई जे के एल एम आई जे के एल आई जे के आई जे आई राइट अब आई को वही मानना है वन टू थ्री तो जस्ट या तो अगर आई वन अगर आप एक को वन मानते हो तो फिर आई का वो वेल्यू मानना पड़ेगा पूरा चैंज हो जाएगा आई को ही वन मान्दो अग्ण बिद्र आए इस वन ऑके 123456123456 मतलब इसका जो पैटन बनकर आएगा वह यह वाला बन कर आएगा 12345612345 12345123123 सब्सक्राइब करोगे तो आप डर जाओगे अगर यह वाला पैटन करोगे तो कहीं तक उम्मीद है कि आप कर पाओगे यह उम्मीद है ना तो पहले 123 वाला करते हैं करने के लिए यहाँ पर कि सबसे पहला प्रेंट होगा या जैंठट होगा हमने कैसे डिसाइट किया क्योंकि डिफिरेंट वैल्यू जैंट होगा एधर जै में वन से स्टार्ट होगा क्योंकि every time one से start हो रहा है j less than is equal to i होगा j plus plus होगा तो ये भी सही है j plus plus क्यों होगा क्योंकि one के बार two चाहिए two के बार three चाहिए ये भी fix है i पर end होना चाहिए because ending value fix नहीं है तो ये loop भी एक्तम first class है but i में अगर आपको first value think i का first value क्या होना चाहिए one two three four five six print करने के लिए i में मुझे क्या चाहिए यहां पर जिससे कि मुझे ये line मिल जाए think about it i is equal to six होगा i is greater than or equal to one i रुको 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 या पान आप पूरे ही loop बता रहे हो आप सोचो यहां i में हमें क्या चाहिए सोचो सभी i में अगर मुझे six मिल जाता है तो मेरा ये row print हो जाएगा या नहीं सोचो ज़रा i में मुझे six चाहिए या नहीं first row print करने के लिए ये वाला ये वाला भी तो लगा सकते हैं i one two six चाहिए और फिर जे शेक्स तो आए लेकिन जे प्रिंट हो रहा है न क्या बोल रहे थे आप जे इस एकल टू six एंड जे ग्रेटर देन इसक्वाल टू आई ऐसा कुछ अरण्या लेकिन प्रॉब्लम इस वाट कि जे इस प्रिंटिंग और जे में अगर आपने सिक्स कार दिया तो आपका जो गलत आ जाएगा मनलब 65421 यह वैल्यू आएगा ना कि 123456 आएगा क्या आपको समझ में आ रहा है यह चीज़ अगर आप यह आपका मनलब six वैल्यू तो आ जाएगी बट वैल्यू गलत और टी आ जाएगी न तो हम यह नहीं कर सकते समझ में क्यों नहीं कर सकते हैं विकोज यह तो जे में तो मुझे वन चाहिए जे में मैं six नहीं कर सकता हूं ओके तो अब मेरे पास एक ही रास्ता है आई में मुझे six चाहिए बट यहां तो मैंने one से start किये हैं मुझे यहां पर किस से start करना पड़ेगा six से start करना पड़ेगा तो मुझे one तक चलाना पड़ेगा उल्टा करना पड़ेगा उपर वाला लूग। हमने दूर दूर तक नहीं सोचा था कि उपर वाला लूप उल्टा करना पड़ेगा लेकिन according to requirement हमें समझ में आ गया कि यहाँ पर I में 6 लाने के लिए मुझे उपर वाली लूप में 6 चाहिए तो 6 to 1 हमें उल्टा कर दिया लूप तो आराम से अभी 1 to 3 वाला लूप 1 to 3 वाला अंसर आपका आ जाएगा IJ वाला नहीं आएगा उदर लॉजिक लगाएंगे कि क्या लॉजिक हम लगा सकते हैं तो 1 to 3 वाला तो सक्सेस्पुली आ गया राइट अब IJ में कैसे convert करें हमें से थोड़ा सा space लाने पे लिए हम यह दे देते हैं प्लस 64 करेंगे अब इतना तो आप पुछ से समझ जाओगे कि प्लस 64 किया तो क्या होगा अगर प्लस 64 किया तो क्या होगा यह तो बतानी जहोद नहीं है IJ के आ जाएगा क्या ABCD आएगा देखो बट मुझे तो I से start करना है तो I से start करने के लिए कि अब इतना तो मतलब दिमाग हर कोई लगा सकता है कि अगर सिस्टी फोर प्लस करने से मेरा आ रहा है तो आई लाने के लिए मुझे क्या प्लस करना चाहिए तो जस्ट काउंट कर लो ना इतना कुछ 26 लेटर है इतना टाइम तो मतलब मिल जाएगा आपको ए बी सी डी ए एफ जी एज आई 65 66 67 68 69 कि 70 71 72 73 कि इसका अब बार बार रिपीट करूंगा इस चीज़ को मैंने रिकॉर्ड भी कि कि आया अभी इस क्लास को तो देखो कितनी जल्दी आ गया है मैजिक मुझे तो मतलब सामदा लॉजिक लगता है बट आप वो कैसा लगता है ये मुझे नहीं बदा लेकिन देखो इन्होंने रेंडम भी चूज किया और और अंसर आ भी गया इसे नहीं समझ में आया कि यह यूज कर सकते हैं कि इन लूप के लिए इसे स्टार्ट नहीं होगा फिर आई से आजाते हैं यह ABCD वाला चलो हो गया वाट अबाउट इस वन इसे कैसे लेकर आए इन में तो कोई वह रिलेशन नहीं है दे मंदलब दे इस नो डिलेशन एक यह दाई भी अगिए में यही लोगे बाइगा नहीं यहां यहां यह लोगिक को सब्सक्रेंगे हां हम यह पिट 10 एक बीच का डिफ्रेंस है एल और एक डिफ्रेंस और एक का डिफ्रेंस और एक डिफ्रेंस क्या सब में जो डिफ्रेंस है वो 10 है सबका डिफ्रेंस अलग अलगी होगा लेकिन तो यह पता कैसे चलेगा और यह बहुत हेक्टिक हो जाएगा फ्रेंस सब में 10 का डिफ्रेंस नहीं है किसी में 10 का किसी में 20 का है किसी में 4 का है तो तो इसमें थोड़ा सा सबका होई गया है हमारे पास है stream blue j और आपको सबको पता है इनकी positions होती है 0, 1, 2, 3, 4 तो क्या मैं इनकी positions का एक ये बना सकता हूं B का मतलब है 0 0, 1 0, 1, 2 0, 1, 2, 3 0, 1, 2, 3, 4 क्या मेरा ये वाला pattern बन सकता है क्योंकि 1 का मतलब L है 2 का मतलब U है 3 का मतलब E है 4 का मतलब ये है तो मैंने इसका x-ray निकाल दिया सोचो जरा अब 0, 1, 2, 3 वाला है क्या आप 0, 1, 2, 3 वाला loop लगा सकते हो I think so आप बोलोगे ये ये तो बहुत simple है ये तो पहले जैसा ही हो गया नॉर्मली ये तो पहले वाला ही प्रोग्राम हो गया जो हमारा वो कोशन नमबर जो तू था वही प्रोग्राम है बस यहां 00 यह तो एड हो गया इच्छा तो 00 एड हो गया तो बस जीरो से तो लेना है यहां पर जीरो कितनी रोज है यहां पर 1, 2, 3, 4, 5 पाइव रोज है और फाइव रोज है आप हाई तो जीरो से चलाने की जोज नहीं है आप तो यह तो यह तो आप वन से भी कर सकते हो लेकिन जे आपको जीरो से करना पड़ेगा क्योंकि जे की वैल्यू हमें चाहिए अब पॉइंट यह है कि यहां 4 तक चाहिए हमें 4 ले लिया पहले तो मैं यह इसका जो हमने प्रॉब्लम हो रही है कि मैंने उसको सेंड नहीं किया वीडियो से देख लेना रेकॉड तो होई रहे हैं में ज्यादा फ्लो हो गया में जो समझा रहा है उसको तो कुछ मैंने स्किन्शॉर्ट सेंड किये हैं अभी उसका सेंड नहीं गिया वैसे भी टैंग भी नहीं होतना लेकिन मेरा यह लॉजिक याद रखिए देखो जीरो वन टू तु त्री आ गया बस उनकी पॉजिशन का केरेक्टर निकाल के रखना है केरेक्टर किसे आता है यह फंक्शन का काम आएगा कि एस्टी यार कि थोड़ा सा सोच की देखना है इन लॉजिक्स को एस्टी आज डॉट के एट मैंने बस जीरो वन टू टू त्री की दग़र पर उसके कर दिया जैसे मैं क्या करते हैं कॉम्प्लेक्स एक्क्विशन होती है लैट करके चलते हैं मैं भी यह लैट कर रहा हूं कि अगया बस मैंने 0, 1, 2, 3 की जगह पर क्या किया है? 0 की जगह पर B print कर दिया, क्योंकि ये caret function क्या करता है? पोजिशन से character निकालता है, तो 0 की जगह B आजाएगा, 1 की जगह पर L आजाएगा, 2 की जगह पर U आजाएगा, 3 की जगह पर E आजाएगा, 4 की जगह पर J आजाएगा, और देखो आगे, तो मेरा simple logic क्या है? कि जो भी आपकी अजीवोगरिक pattern है, उन्हें 1, 2, 3 में convert करो, because 1, 1, 2, 3 is more familiar for you, और अगर आपने उसे 1, 2, 3 में convert कर दिया, तो आपको एजी लगेगा, कि आदे यह तो 2 मिनिट में कर दूँगा, but आपको उसे reform करना भी आना चाहिए, पता चला, आप reform नहीं कर भारे तो problem हो जाएगी, reform करने के logics पता होता चाहिए, मतलब आप कोई problem solve करने के लिए जा रहे हो, तो आप वहाँ चले तो गए, लटकर वापस नहीं आ रहे हो, लटकर वापस भी आना है, लटकर वापस आने का मतलब है, कि आपको यह वाला logic पता होना चाहिए, कि इसे ABCD में convert, मतलब उसके place पर कैसे ALUE को लेकर आएगे, BLEU के लेकर आएगे, और यहां ABCD को कैसे लेकर आएगे, राइट, रिया यह समझ में आया क्या, तो कॉंप्लेक्स हो गया है या पिर एजी लगा, सबको पैटन में प्रोब्लम है, अब बात आती है, कौशन नमर शिक्स का कौन बोल रहा था, सबसे ज्यादा, कॉशन नमर शिक्स करो, कॉशन नमर शिक्स करो, अब दे लिए, चलो, कॉशन नमर शिक्स को जल्दी से कर लेते हैं, बाकी का में, मेरा जो इंटेंशन था, समझ में आ गया होगा, और काफी वीडियो में मैंने इस इंटेंशन को बोलने की कोशिस की है, टू-त्री वीडियो जिसमें मैंने बताने की कोशिस की है, इस टाइप से, बट यह थोड़ा और डिफरेंट हुआ उन वीडियो से, और यहां पर, अगें हम कॉशन नमर टू को solve करेंगे, and question number two को solve करने के लिए, मुझे क्या करना होगा, यहां पर one करना होगा, यहां पर five, और यहां पर one, and यहां पर symbol j, तो इससे क्या होगा, question number two print होगा, right, तो पहले चेक कर लेते हैं, question two print हो रहा है या नहीं, मैं किवल आपकी खुशी के लिए, इसे execute कर तक के दिखा रहा हूँ, again and again, मुझे तो पता है कि वो होगा, यह नहीं होगा, योगी एक बाद देख लेते हैं, तो better clear हो जाए, देखो, one, two, three आ गया, अब बस मुझे क्या चाहिए, वहाँ पर यह spaces चाहिए, extra, last program कर रहे है, तो एक space का लूप लगेगा, extra, और, एक sp नाम से variable ले लेते हैं, sp, और sp, अब हमें logic यह लगाना है कि, क्या, ऐसा loop लगाएं, जिससे कि पहले four spaces print होना चाहिए, तो four space print करने के लिए, suppose मैंने यहाँ पर i ले लिया, sp is equal to i, इसका मतलब sp में क्या आ जाएगा, one, because i is one, तो one से लेकर हमें कहां तक चलाना है, sp less than is equal to four, because i want four spaces, आप यह मत पोलना कि sir, four कैसे आया mind में, because मुझे four spaces print करने है, और i में one है, और i से connect करना पड़ेगा, because आभी first time four चाहिए, फिर three चाहिए, फिर two चाहिए, वो केवल i करके दे सकता है, i से आपको connect करना ही पड़ेगा, तो i में जब one है, तो four spaces आ जाएगे, जब i में two आएगा, तो two to four चलेगा, मालब three spaces आईए, साम हो गया, साम ने उल्टा किया, a is equal to four, हाँ वो कर सकते हो, मालब यहाँ चलेगा, जहाँ आई प्रिंट हो रहा है, या space print हो रहा है, आप उल्टा लूप भी लगा सकते हो, अंसर आ जाएगा, दौना पॉसिबल है, we have two ways, अगर i print कर रह पहले दो लोगों ने objection किया, तो महाँ पर मैंने बोला था कि गलत है, क्योंकि वो गलत था, यहाँ पर आपने objection किया कि इसे उल्टा कर सकते है, मालब यहाँ पर four कर सकते है, क्योंकि value print नहीं हो रही यहाँ पर, बस यह कि उतना चलना चाहिए, simply, बस यह उल्टा करना मैंने वीडियोस में बताया है कि कुछ loops के दो-दो forms है, मैंने दोनों forms करके बताए हुआ है, I think थोड़ा सा tension कतम हुआ होगा, शक्षम, प्रिशान्त, एंड रिया, और मोनिरा, आप चार लोग, थोड़ा सा pattern के बारे में problem solve हुआ और अनन्याल सो, वैसे तो जातर नई बच है, patterns, first time ही मैंने इतना deeply बताया है, थोड़ा सा अलग तरीके से बताया, बस मेरा logic अगर आपको समझ में आ गया, कि मैं, अब आप मुझे बताए, क्या उस pattern को king गोलना, सही है या नहीं, यह pattern को मैं king गोल रहा था, क्योंकि इसी pattern से सब कुछ आसान हुआ या नहीं, इसी से ह इसी तो सब कुछ निकला, अगर आपने notice किया होगा तो, क्योंकि मैंने क्या किया, इन सभी pattern को इसी में convert किया, सब इसी से direct हो रहे थे, अच्छा एस्ट्रिक वाला रह गया, एस्ट्रिक वाला कर लोगे या फिर आप confused कोई है, confused एस्ट्रिक वालम है, यह जो एस्ट्रिक व प्रिंट होगा ना जे प्रिंट होगा, अल्ली एस्ट्रिक लगा देना है, बस, ना आई प्रिंट करना ना जे प्रिंट करना है, क्या करना है, एस्ट्रिक लगा देना है, आपका answer आ जाएगा, और किसी भी pattern का answer चाहिए, तो मैं इस recording को YouTube पर upload कर दूँगा, आप वहाँ से कि मैं answer upload नहीं कर पाया, थोड़ा fast जाए, जोड़ा slow हो जाता है processing, देखो आगया answer, तो simply क्या करना होता है, वही, एस्ट्रिक को भी 123 में convert कर दो, just get 123 and just वहाँ I और J की देवर पर एस्ट्रिक प्रिंट कर दो, answer आ जाएगा, ओओ, ओओ, यह ID दूसरा था, और अब देली का answer आया है 2D array से related, तो यह दोनों topic connected है, related है, because 2D array में nested loop लगता है, और pattern में भी nested loop लगता है, तो अगर आपको nested loop अच्छे से समझ में आ जाता है, तो 2D array भी आप अच्छे से कर सकते हो, तो जो आपका normal loops होता है, normal loop, यह connect होता है आपका array इससे related, और जो आपका nested loop होता है यह connected होता है, 2D array, क्योंकि 2D array में हमेशा nested loop लगता है, nested loop बोल सकते हैं, या फिर patterns बोल सकते हैं, patterns हमेशा जालता है, nested loop होता है, और जो normal loop सीखते हो, वो array के लिए सीखते थे, ऐसाने कि वो cable series बनाने के लिए है, या looping हम सीख रहे हैं, उसका actual use array में देखने को मिलता है, और nested loop का actual use 2D array में देखने को मिलता है, तो अगर आप nested loop patterns कर रहे हो, इसका मतलब side by side 2D array भी clear हो रहे है, 2D array कर रहे हो तो pattern clear हो रहे है, array कर रहे हो तो loop का practice अपने आप हो रहा है, तो यह connected है एक दूसरे से, ओके?